नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi sahitya warta में। दोस्तों आज हम डिस्कस कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश में हुई Jbt Tet की परीक्षा के बारे में। और इससे पहले हमने अपने जो दो सेक्शन है देखिए एचपीजी के और हिंदी सेक्शन वो कर लिया था। और इस वाले सेक्शन में हम सिर्फ इंग्लिश सेक्शन को ही देखने जा रहे हैं और इसके तुरंत बाद मैथमेटिक्स और आपका जो दूसरा साइकोलॉजी है उसको हम देखने जा रहे हैं। तो फिलहाल इसमें इंग्लिश वाला पोर्शन है उसको हम देख लेते हैं। अगर आपने पहले वाली जो वीडियो नहीं देखी है जिसमें एचपीजी के और हिंदी हमने डिस्कस कर लिया है तो आप उसको भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर इंग्लिश पोर्शन देख लेते हैं। पहला प्रश्न है देखिए काल्फ, तो इसमें ये बोल रहा है कि करेक्ट चेंज ऑफ नंबर, ठीक है। तो इसका देखिए सी ए एल एफ काल्फ का जो होगा C C A L V E S calves, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए थर्टी टू चाइल्ड, तो चाइल्ड का होगा चिल्ड्रन। तो दोस्तों ये जो भी उत्तर मैं आपको बता रहा हूँ ये कोई ऑफिशियल आंसर की नहीं है, मेरे अपने निजी प्रयास हैं। हो सकता है कुछ एक प्रश्न में ऊपर नीचे हो जाए या कुछ एक में डॉट्स रह जाएँ। तो अगर आपको सही उत्तर मालूम होंगे तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर उनको बताइए जो मुझसे गलत हो रहे हैं या जिनके उत्तर मैं डाउट्स में आपको रख रहा हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न है देखिए मैन, तो इसका जो नंबर होगा देखिए चेंज ऑफ नंबर वो होगा आपका विकल्प नंबर सी मैन, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए थर्टी फोर, तो थर्टी फोर से थर्टी सिक्स में ये कहता है कि choose the correct form of voice from the given options, I know her, ठीक है। थर्टी फोर देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा विकल्प number B, she is known by me, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए thirty five, I can do it, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प number D, it can be done by me, है ना, डी इसका सही उत्तर होगा। थर्टी सिक्स है देखिए चिल्ड्रन आर फ्लाइंग काइट्स, तो इसका क्या होगा देखिए इसका होगा विकल्प number D, kites are being flown by children, ठीक है, विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या थर्टी सेवन है देखिए Seema was absent the class, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प number B in, Seema was absent in the class. Next है my elder brother is coming today, ठीक है, तो बिग भी नहीं होगा, ओल्डर भी नहीं होगा और स्मॉल भी नहीं होगा, तो यहाँ पर सही जो होगा देखिए वो होगा एल्डर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए here is an egg, an, ठीक है, थर्टी नाइन का होगा एन, ए विकल्प, ठीक है। प्रश्न संख्या चालीस है देखिए why are you so angry with me, तो विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए फोर्टी वन से फोर्टी थ्री तक choose the word which is the most opposite in the meaning of the word printed in capital letter, तो अपोजिट जो मीनिंग वाले वर्ड हैं वो आपने देखने हैं। तो देखिए बोल्ड का क्या होगा विकल्प नंबर डी टिमिड, ठीक है, विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा इसका। नेक्स्ट देखिए फोर्टी टू लव, लव का मतलब हेटर्ड, तो इसका अपोजिट क्या होगा हेटर्ड, ठीक है। होप है, होप का जो उल्टा होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी डेस्पेयर, ठीक है। प्रश्न संख्या फोर्टी फोर देख लेते हैं। ये कहते हैं फोर्टी फोर से फोर्टी सेवन तक देखिए choose the one word which correctly stands for each expressions expression, ठीक है, word with the same meaning, ठीक है। फोर्टी फोर है देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी सिमिलर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए हैपनिंग एवरी ईयर, तो देखिए दोस्तों ये फोर्टी फोर है इसमें सिनोनिम्स भी हो सकता है, लेकिन मुझे इसका जो सही उत्तर लग रहा है वो सिमिलर होना चाहिए। आपके अनुसार क्या है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट देखिए हैपनिंग एवरी ईयर, तो उसको कहते हैं देखिए विकल्प नंबर ए एनुअल, ठीक है। Life history of person written by another, तो जो लाइफ हिस्ट्री जो दूसरों के द्वारा लिखी जाती है उसको क्या कहा जाता है, देखिए विकल्प नंबर ए बायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी मतलब जो खुद लिखी जाती है, आत्मकथा जिसको कहते हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर होना चाहिए था बायोग्राफी ए, ठीक है। A small piece of potato, ठीक है, तो ये होता आपका देखिए chip, C H I P, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होना था। नेक्स्ट है देखिए 48 से 50 तक, choose the correct change of the gender, है ना। तो सर का विकल्प नंबर देखिए क्या होगा इसमें, विकल्प नंबर सी मैडम, है ना, सी इसका सही उत्तर होना था। 49 है देखिए लॉर्ड, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी लेडी। नेक्स्ट है देखिए डी यू के ई ड्यूक, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, ठीक है, डचीज, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या इक्यावन और इक्यावन से तिरपन में in each question four words are given, choose the correct spelled word. तो स्पेलिंग जो देखनी थी आपने सही स्पेलिंग देखनी है। सबसे पहले देखिए ओबिडेंटली, तो इसके जो सही स्पेलिंग्स हैं वो डी है, देखिए विकल्प नंबर डी सही होगा, ठीक है, O B E D I E N T L Y, ठीक है। नेक्स्ट देखिए फिफ्टी टू, तो एलिफेंट, एलिफेंट की विकल्प नंबर सी वाली स्पेलिंग सही होगी, ठीक है, E L E P H A N T. Fifty three है देखिए वेदर, तो इसकी जो सही स्पेलिंग है विकल्प नंबर ए होगा, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए फिफ्टी फोर से फिफ्टी सिक्स, तो ये कहते हैं कि choose the word which is most nearly the given same in meaning as the words given in capital letters, ठीक है। तो आपने इसका मीनिंग देखना था, सेम मीनिंग। रेयर, तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर ए अनकॉमन, ठीक है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 55 देखिए मीटिंग, तो इसका होगा विकल्प number D all of the above, ठीक है, कॉन्फ्रेंस भी, असेंबली भी और गैदरिंग भी एक ही चीज़ है, ठीक है। 56 है देखिए हैंडसम, तो हैंडसम में आपका गुड लुकिंग भी हो सकता है या फिर आपका फेयर भी आप उसको बोल सकते हैं, पर ज़्यादा क्या लग रहा है आपका ए इसका सही उत्तर होना चाहिए, ठीक है। प्रश्न संख्या 57 हम देख लेते हैं। देखिए ये कहते हैं कि सेवन और एट में आपने क्या करना है, choose the right word to complete the idioms और फ्रेज को आपने देखना था। तो 57 का देखिए क्या होगा, अ वाइट एलिफेंट, ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। टू ब्रेक द 58 में देखिए टू ब्रेक द आइस, ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। 59 और 60 में आपने देखना था कि complete the proverbs with the correct word given in the option, ठीक है। तो इसका देखिए क्या होगा, money makes the mare go, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। 60 है देखिए आखिरी प्रश्न है जो इंग्लिश सेक्शन का, वो कहते हैं कि much cry and little वूल। ठीक है, विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। ठीक है, तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे इंग्लिश सेक्शन के तीस क्वेश्चन। इन प्रश्नों में अगर कुछ गलत हो गया हो या कुछ ऊपर नीचे हो गया हो तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और फिलहाल अभी के लिए इतना ही, जल्द ही हाजिर हो गए एक नई वीडियो के साथ, नए सेक्शन के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।